दोस्तों IPL 2023 के ऑक्शन में 40 करोड़ में बिके सैम करन।
जी।
जी हाँ दोस्तों, आप लोग सही सुन रहे हैं।
हैं।
दोस्तों और भी बाकी बहुत से खिलाड़ी हैं जो करोड़ों में बिके तो उन सभी खिलाड़ियों के बारे में बात करेंगे विस्तार से, लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, साथ ही वीडियो को भी लाइक कर दें।
हैं।
तो चलिए दोस्तों हम आपको विस्तार से बताते हैं।
तो हैं।
दोस्तों आज IPL auction का पहला दिन था और आज ही टीमों ने खिलाड़ियों के ऊपर काफी ज्यादा पैसे बरसाए। वही दोस्तों कुछ ऐसे भी खिलाड़ी शामिल है जो उम्मीद छोड़ चुके थे, अब वो इस साल IPL में करोड़ों में बिक चुके हैं।
हैं। हैं।
दोस्तों IPL auction के पहले दिन में सबसे ज्यादा जिस खिलाड़ी पर बोली लगी है वो है सैम करन।
करण ने तो सभी सालों का रिकॉर्ड तोड़ दिया है।
सैम करन के साथ साथ बेन स्टोक्स ने भी काफी रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं।
हैं।
बेन स्टोक्स को भी टीम ने करोड़ों रुपए में खरीद लिया। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि सैम करन को पंजाब की टीम ने खरीदा है, वहीं बेन स्टोक्स को सीएसके ने खरीद लिया।
लिया है। तो लिया।
दोस्तों आप सभी लोग इन दोनों के प्राइस सुनकर काफी ज्यादा दंग रह जाएंगे।
ये
दोस्तों सैम करन जो बिके हैं वो साढ़े अट्ठारह करोड़ में बिके हैं, स्टोक्स साढ़े सोलह करोड़ में बिक चुके हैं।
वही बेन हैं।
वहीं दोस्तों निकोलस पूरन को सोलह करोड़ में लखनऊ की टीम ने खरीद लिया।
लिया।
दोस्तों और भी बहुत से खिलाड़ी हैं जिनके ऊपर काफी करोड़ों रुपए की बोली लगी थी और वो करोड़ों रुपए में भी बिके।
थी।
लेकिन दोस्तों सबसे ज्यादा जो हैरान करने वाली बात रही वो सैम करन के लिए।
हैं।
दोस्तों इतनी यंग एज में ही इस खिलाड़ी ने काफी बड़ा मुकाम हासिल कर लिया।
लिए।
अभी तक कोई भी विदेशी खिलाड़ी साढ़े अट्ठारह करोड़ में नहीं बिका था, लेकिन दोस्तों अभी सैम करन ने सबका रिकॉर्ड तोड़ दिया और साढ़े अट्ठारह करोड़ लेकर पूरे पंजाब की टीम में पहुंच गए हैं।
लिया। था। है।